अबसकार दोस्तों आज मैं आपको यह चार कलर का खुब्सूरत सा डोर्मिट बनाना बताने जारी है इसको मैंने 25 फंदें बनाये है आपको में डोर्मिट अच्छा लगे तो अपलाई करिए सब्सक्राइब करिए सब्सक्राइब करिए अब लाइकन जब दबाई इससे मेरा आगली वीडियो के नोडिफिकेशन आपको पहले हैं यह चार कलर का मैं आपको खुब्सूरत सा डोर्मिट बनाना बताने जारी हैं यह मेरे चार कलर हैं रेड है ग्रीन है ब्लू और ब्लैक अब यह दिखिए मैंने यह वाइट कलर से मैंने 25 फंदे डाल रखे हैं इसको मै इस तरह से उल्टी-उल्टी बिन लेंगे यह दिखिए पूरी लाइन हम इसको इसी तरह से उल्टी-उल्टी बनाएंगे अब यह दिखिए हमने पूरी लाइन उल्टी-उल्टी बना के कम्प्रीट कर ली और यह दो फंदे हम छोड़ देंगे धागा यहीं से घुमाके सीधी साइड आएंगे और सीधी साइड में हम सारे फंदों को इसी तरह से उल्टा-ल्टा बना के कम्प्रीट करेंगे यह दिखिए पूरी सीधी सलाई हम ऐसे उल्टा-ल्टा यहां तक बिन लेंगे अब यह देखें में सीधी शलाई पूरी उल्टी उल्टी बनाके कंप्रेट कर ली तो हमारी यह दो लाइने यह वाइट की बन देए अब यह देखें पहला फंदा उतारेंगे धागांगे करेंगे यह दिखें इस तरह से और यह देखें एक ये दो दो फंदे हमने बिली हैं तो ये हमारे तीम फंदे वाइट के हो गए अब हम यह देखि यहां से एक फंदा उठाएंगे इस तरह से इस पंदे उठाएंगे और यहां पर मैं ऐपना यह ब्लैक कलर pled यह देखि इस इस तरह सेसको हम यह आपको फसा देंगे और यह पूरी लाइन हम उल्टी-उल्टी नेंगे कि हम सभी फंदों को इस तरह से उल्टा-उल्टा सारिफ सफेद फंदों को उल्टा-उल्टा बिल लेंगे यह ब्लैक कलर से अब दो फंदे हम फिर से छोड़ देंगे उस पर दो फंदे छोड़ें दो फंदे हम चोड़ें तब हमारे चार फंदे छूड़िया एं धागा यह से घूमें एविसमने गुमांके फिर मव mejorar यह पूरे फंद अिक भिली हम देखे और यह देखे हमने ब्लैक के सारे फंदे ब्लैक से मिल लिए अब इस धागे को पीछ करेंगे और ऐसे आगे और इसको ऐसे नीचे से खीच के टाइट आगे लाएंगे और यह हमारे तीन फंदे हैं इनको हम वाइट से बनाएंगे एक, दो, और यह तीन यह देखे हमने तीन सभेद ऊढ़ा सब्सक्राइब कि उल्टी साइड में देखै पहला पंदा उताहिए तैंसे, और यहां पर फिर एक लिए पंदा आचे और 3 पंदे आ हम यहांसे, इस बीट्व यहां फिर हैा पनदा बढ़ा के सबस्क्रान अर्डा देखтते सब्सक्राइब यह पूरी लाइन हम ऐसी उल्टा उल्टा बनाके कम्प्रीट करेंगे इस तरह से अब दो फंदे हम फिर से छोड़ देंगे तो अब यह हमने यह ब्लैक वाले दो फंदे छोड़ दिये धागा यहीं से खुमाके सीधी साइड में सीधी साइड में ब्लैक वाले फंदे ब्लैक से और वाइट वाइट से बनाएंगे जैसे मैंने पिछली बार दिखाया था यह इस तरह से हम पूरी लाइन ये ब्लैक की ब्लैक कलर से बिल लेंगे और ये दिखिए हमने सीधी सलाई पूरी बना ली ये ब्लैक वाले ब्लैक से और ये वाइट की तीम फंदे वाइट से अब हम फिर से उट की साइट में पहला फंदा उतारेंगे धागांगे और ये दो फं को ऐसे करेंगे अड़ ये पूरी फंदी हम इसी तरह से उल्टा-उल्टा बनाएंगे अब ये दिखें दो फंदें फिर से छोड़ देंगे दो फंदें फिर से छोड़ देंगे धागा यहां से घुमाके ये दिखें सीधी साइड पूरी ऐसे उल्टी-उल्टी बनाके कंप्लीट करेंगे ये दिखें सीधी साइड हमारी जैसी यह ऐसे यह बनाना है इस तरह से सीधा हमें हर बार ऐसे यह बनाना है यह दिखें हमने सीधे वाले पूरे ब्लैक फंदे ब्लैक से बिल लिए अब धागा इसको ऐसे करेंगे और इसको ऐसे आंगे लाएंगे और यह तीन फंदें हम वाइट के हर बार बनाएंगे यह दिखें इस दागे को ऐसे करेंगे और यह एक फंदें हम बिल लेंगे यह दिखें उल्टे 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 जो जैसा कर यह दिखिए पूरे हम ब्लैक वाले फंदे पूरे ऐसे यह बनाएंगे अब यह हम दागा ऐसे गुमा के यहां लेंगे और यह दिखिए यहीं से हम दो फंदे फिट छोड़ देंगे तो अभी हमने यहां पे दो दो फंदे छोड़ते हुए जाना है यहां में एक एक फंदा बढ़ाना है अब यह दिखिए हमने उल्टी लाइन कंप्लीट कर ली अब हम सीधी साइड में आगे पहला फंदा उतारा धागांगे किया और यह दिखिए इस तरह से एक दो यह इसी करके इसको ऐसे करके टाइट करके बिलेंगे तो यह दिखिए हर सलाई में हमारा एक एक फंदा बढ़ रहा है यह दिखिए इस तरह से आई यह पूरी लाइन हम ऐसे ही बनाएंगे आज है यह दिखिए तागा यहीं से अब हमारी यहां पर हर सलाई में इक फंदे बढ़ रहे हैं तो यहां पर हमने कितने फंदे छोड़ दिये दो दो चार दो च्छे दो आट दो दस दस दो बाराद 24 चाओदा फंदे चेढ़े और यहां पे हमारे छेट फंदे दो फंदे में हम नहीं बढ़ाया थे और छेट फंदे अमने यहां पे बढ़ गए और यह एक तो तीन चार पांग चछे साथ साथ वर हमने बढ़ा लिए अब यह देखिए उल्टी सलाई पूरी ऐसे बनाएंगे अब यह देखिए हमने फंदे बढ़ा लिए अब यह हमारी सीधी सलाई पूरी ऐसी बन रही है अब इस दागे को ऐसे करके यह देखिए इस तरह से हम मांगे लाएंगे तो यहां पे हम और यह दिखे हमारे फंदे आपको बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं तो अभी हमने फंदे छोड़ रखें एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, साथ हैं छे फंदे हमने बढ़ाएं तो हम अब हम फंदे नहीं बढ़ाएंगे और यहाँ पे अभी हमारे बाकिए एक, द यह धागे को ऐसे करें वहन्य फंद नहीं हुआके बनाना अभग ön फंढा में पूर ऐसे अ एक कुछषन पाभाई 오늘도 सब्सक्ड़ों में पर चीष बनाया है सब इसकुषन आदे बढ़ाई है इससे में ॡो हम फंदे बांद हम फंदी नहीं बढ़ाएंगे है आधे से यहाँ फंड यह दो फंडु सब्सक्राइब हमने बढ़ाई हैं तो हमने आदी में फंदे बढ़ाई हैं अभी बाकी फंदों को ऐसे ही बनाना है यह दिखे हमने सीधी साइड बना ले फिर उल्टी साइड आगे और यह दिखे धागा गुमाएंगे और यह इस तरह से फिर हमको ऐसे फिर अभी हमको यह पूरे फंदे ऐस फंदें यहाँ तक घोड़ देंगे हर सलाई में दो धो छोड़ेंगे और हम्में फंदे नहीं वढ़ाने होगएं, इस साइड हमें कुछ टरना नहीं है यह दिखेशे पूरी सीधी ऐसे हमें उल्टा-उल्टा बनाके कंप्लीट करना है यह दीखेश धागा पीछे इसको इस तरह से और इसको ऐसे आए रहेंगे और यह पूरी याए यह देखे तीन फंदे है यह हमारे तीन फंदे सुवाइट के हर बार रहेंगे यह देखे इस तरह एसे और अब हम ब्लाइक के पूरे फंदे हर सलाई में छोड़ देंगे, यह दिके पहला फंदा उतारेंगे धागांगे करेंगे, इसी तरह से हमें रिपीट करना है, यह देखे पूरे फंदा बिलिये, अब फिर से यह देखे इसको इस तरह से करके, और यह पूरा ऐसे बनाएंगे 2,3,4,5,6, उस बार 8 फंदे थे, अब 2 फंदे हमने छोड़ दे, धागाएं इस खुमा के, अब ये पूरे हम 6 फंदे छोड़ देंगे, ये 3 फंदे वाइट कर रह जाएंगे तब दिखाएंगे आपको, अब ये दिखेंगे, दो दो करके पूरे छंद, ब्लैक पूरे फंदे छोड़ दिए, अब ये सफेद आले 3 फंदे वच्चे हैं, इनको हम ऐसे करके पूरे छोड़ देंगे, ये दिखेंगे, अब हम इस धागे को इसके वाइट के उपर करेंगे, और यहीं से इसको ऐसे निकालेंगे, ये दिखेंगे, और ये अभी हमारी हाफ क कली बन के कंप्लीट हो गई है, ये दिखें, ये हमारी हाफ कली बन गई है, अब हम ये दिखें, पहला फंदा हमें हर बार उताना है, ये इस कर देंगे, और ये दो वाइट के हमें बिनने हैं, ये दिखें, जो हम हर बार बिनते हैं, अब इस तरह से ये धागाय से करेंगे और यह दिखे, दो फंदे हम ब्लैक के बिन लेंगे, यह दो फंदे बिन लेंगे, और यह तीसरा फंदे पर ऐसे उतार के इसको धागा इसे गुमा के निकार लेंगे, और इसको इसी में पिरो देंगे, अब हम सीधी साइड में आ जाएंगे, यह दिखे, और यह यह फंदा ह छो दो हमने ब्लैक के भी नहीं रहने बिंड़ा है दागा पिछे इसको इसतरह से और Haha इसको वाइट ओले को ऐसे कंगर近 सि judgment hè यह थीन हम वाइट के भी म μέगे एक जो हम ने फॉर्दी के टी दिर एक फिर से बिंड़inek आगे जो हमने सुरुम बनाई ती ये पाहला फंदा उतारी है धागा आगे और यह द दिखे हम यह दो फंदे वाइट के बिलेंगे एक तो यह तो यह हमारे तीन फंदे हो गया अब उस बार हमने ब्लैक के दो फंदे भी नहीं थे इस धागे को ऐसे करेंगे और इसको टाइट करके ये एक दो ये दो फंदे हमने ब्लैक के भी नहीं थे अब हम दो फंदे और बिन देंगे इसको इसी में पिरो देंगे और सीधी साइड में यह दिखे सीधी साइड में हम चार फंदे भी नहीं चारी भी नहींगे एक, दो, तीन, चार, लिए चार हम फंदे हमने ब्लैक्यू नेते, धागा पीछे इस तरह से आँगी किसार, और ये इसको वाइट को आँगी लाएंगे, और ये तीन फंदे हम इहें वाइट के बेन देंगे, ये दिछे, इस तरह से, जिदेखें हमारी करी हल्का सराउंडर दिख रही होगी, फिर हम उल्टी साइड, परला फंदा उतारा, और ये दिखे हम, एस तरह से, इस फंदे को एक, इन तीन फंदे विल दिखेंगे, एक फंदा उतारते हैं, दो विल दिखें, और ये फिर, दो फंदे, हर बार में, दोनली लेते हुए, नीचे की तरए पढ पांच तो यह अपने हमारी छह फंदे हो गए फिर हम सात में पर लगाएंगे इसे इसी में ऐसे पीड़ीं चणा नीजने अब anty-vy और यहां से में आ त्षिजीदी साइड हम ऑफ में चाह कर दो ऑने हमधिक definite चेहां अम साथ तक पैकन पर शेग độ यहां हम पूरा ऐसे ही बनाना यह देखे धागा इस पर लूप लगाया और यह सीधी सलाई हम पूरी इसको ऐसे ही पिरो देंगे यह देखे इस तरह से और यह पूरी लाइन हम सीधी सलाई ऐसे उल्टी उल्टी बनाके कंप्लीट करें अब यह देखे हमने सीधी सलाई कंप् दो, टीन, चार, पांच, छह। यह 6 फणदें हपने बिने थे और 2 फणदें हमने। 7, 8 यह 8 फणदें हमने बिन लिए धागा यहां से गुमा केrict помог हुआ फिर वाप से पेला फणदा ये देखिए जिस फणदें पर हमने लूप लगा तो हम उतार देंगे ह। और यह बाकी फंदे जो हमने बिने थे उन्हीं फंदों को हम सीधी सलाई में पूरा ब्लैक वाले ब्लैक से और वाइट वाइट से बनाएं सीधी साइड हमने कंप्लीट कर लिए दिखें अब हम फिर से उल्टी साइड में आगे और यह पहला फंदा उतार लेंगे अब यह देखें हमें हमें आधे फंदे तक फंदे हमने घटाए थे तो आधे फंदे तक हम इनको ऐसे भी लेंगे सीधे सीधे इस फंदे को ऐसे करके और यह देखें तो अभी हमारी कितने फंदे हो गए एक तीन यह एक तीन दो पांच छैए साथ आठ नौ तस ग्यारा बारा तेरा और यह यहाँ पे लूप लगाएंगे तो यह हमने तेरा फंदे बिलिए है यह दिखिए अब यह हमारी यह आधरी फंदे यहाँ तक यह फंदा उतारेंगे और यह इसी करेंसे पूरा लाएंगे वुल्टी वुल्टी बना के कम्प्लेट करेंगे अब यह दिखिए मैं सीधी सलाई पूरी बना लिए अब यह दिखिए पहला फंदा उतारेंगे भागा आँगे अभी हमने जो फंदे बनाएगे तो ये फंदे हमने सारे उठा लिए इस धागे को ऐसे करेंगे और ये देखिए पूरा हम सीधा-सीधा ऐसे बनाएंगे उल्टा-उल्टा ये देखिए अभी हमने चितने फंदेव किये थे अब हमने आधे फंदे यहां पर ये बिन लिये हैं यह देखिए हमने हाप तक बेंड़े फंदे ऐसे अब हमने जो फंदे बढ़ा है यह देखिए सीधी सलाई पूरी ऐसे कंप्रेट करेंगे जो जैसा कलर है अब ये दिखिए हमने सीधी सलाई बना लिये अब हमने छेट बढ़ाए थे वह हमाब हर सलाईमे ही देखिए इस तरए से पुक्राश कहसी एक फंद में टारें डागांगे यहमें हमें टीन हर बार ऐसे विलने अब ये देखिए हम 2 फंदे का एक फंदा कर देंगे बस्ताग कम्प्लीट करेंगे अब यह दो फंदे हम बिना बिने फिर से ले लेंगे यह से वापस लुप लगाये इसको आसे उतार लिया और बाकी हैं ऐसे बिनेंगे सीधी सलयपोरी अब यह दिखे हम फिर से उल्टी साइड यह विन लिकाँ बिनडिये अब उल्टी साइड आ गया पहला फंदा हम उताल लेंगे खागा आसे divert फंदेंगे इस धागे को ऐसे और यह पूरी लाइन हम यह दिखिए अब दो फंदे का फिर एफंदा कर देंगे इसी तरह से जो हमने छे फंदे बढ़ाए थे उन छे फंदों को हर सलाई में घटा देंगे इस तरह से पूरे अब और यह दिखिए हमने दो दो फंदे लेते हुए हम इस तरब को पढ़ रहे हैं यह दिखिए हमने यहां से स्टार्ट किया था दो दो फंदे लेते हुए अब इतने फंदे ले लिए हैं अब यह पहला यह फंदा उतारेंगे इस पर ऐसे लूप लगा देंगे और इसको हम देखिए इसको बिना बिने यह उतार लेंगे और यह बाकी फंदे जो हमने बिने थे उनको बिन लेंगे इसी तरह से हम काल हर सलाई में एक एक फंदा धा यह दिखें सीधी सलय, पूरे ऐसे उल्टा उल्टा बनाके कम्प्लेक, यह दिखें में सीधी सलय पूरी बनागे, तेहां फिर से उल्टी साइड आइए इस फंदे को हमनों ठार गिया, मज़ील हिईए इस द्धागे को तेहां हो, मेस् पांता इस द stress अगिस्टर तेहे, और यह पूरी लाइन हम इसी तरह से बना के कम्प्रीट करेंगे और जो यह देखें हर सलाई में एक-एक फंदा हम घटा देंगे अब यह दो फंदे बच्छें इस द्धागी को ऐसे करेंगे अब पूरे हम यह सीधी चलाई हम पूरी ऐसे बना के कम्प्रीट करेंगे अब यह दिखें में सीधी साल बेट कर लिए अब यह दिखें पहला फंदा फिर से उतारेंगे और भगा ऐसे कमाते लिए और यहां पर हम एक दो यह दिखें दो बीली अब दो फंदे का फिर एक फंदा कर देंगे यह दिखें अब यह हमने दो फंदे का एक फंदा कर दिया और यह पूरी लाइन हम ऐसे उल्टी उल्टी बढ़ेंगे अब यह दिखें अब यह दिखें अब यह दिखेंगे अब यह हमारे चार फंदे वाइट के बचें इस धागे को ऐसे इसमें पिरो देंगे यह दिखें इसमें लूप लगाना जरूरी नहीं तो यहां पर हमारी जो गैपिंग से जाड़ी पढ़ जाएगी इसमें यह फंदा उतारेंगे और इसको टाइट करके अगले फंदे हम इसी तरह से उल्टा-उल्टा दिन लेंगे पूरी लाइन हमें ऐसे बना के कम्प्लेट करना है यह देखिए सीधी सलाई हमें पूरी ऐसे बना ली धागा पीछे और इस फंदे को ऐसे हैं और यह देखिए हमारी कली भी बनके कम्प्लीट हो रहे है यह देखिए अब यह हमारी चार फंदे सफेद के रहे हैं जिन्हें हमें लेना है और यह देखिए हमारी एक कली यह बन रही है अब इस फंदे को हम उतारेंगे यह देखिए पहला फंदा धागांगी करेंगे और यह देखिए एक दो फंदे हमने बिन लिए अब हमारी चार फंदे यहा वाइट से बिन देंगे, अब ये हमको पूरी लाइन लास्ट तक है, वाइट से ही बनानी है, अब ही हमारे ये टोटल 25 फंदे हो गए होगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाइस, ये चार फंदे ही, इन चारो फंद, ये वाइट वाले सारे फंदे ले लेंगे हम, तो ये अभी हमने 22, 23, 24, ये 25, ये हमने 25 फंदे हैं, अब ही हमारे हो गए, जो हमने शुरू में डाले थे, ये दिखे इस तरह से, अब हमको, अब ये दिखे सीधी सलाई, पहला फंदा उ और ये दिखे, पूरी लाइन अब हम यहां तक वाइट वाइट की बिन के कंप्लीट करेंगे, इस तरह से हम पूरी लाइन वाइट वाइट वाली बना लेंगे, और ये दिखे हमने एक कली बना के कंप्लीट कर लिए, अब हमें यहां से दूसरी कली स्टार्ट करना है, तो कि यहां पर हम एक फंदा तीन फंदे के बाद में एक फंदा यहां पर हम बढ़ा लेंगे इस यह पूरी लाइन हम ऐसे ही बना के कम्पेर करेंगे जैसी है यह दिखेंगे पूरे फंदों को हम इसी तरह से उल्टा-उल्टा बिन लेंगे अब यह दिखें हमने पूरी लाइन ऐसे उल्टी-उल्टी बना के कम्प्लीट कर लिए अब दो फंदे हम यहां पर छोड़ देंगे इस तरह से और यहीं से घुमा के फिर सीधी साइड आ जाएंगे और सीधी लाइन पूरी ऐसे उल्टा-उल्टा सीधी वाइट से बिनके कम बेला फंदे उतारेंगे और यह पूरी लाइन हम ऐल्टी-ओल्टी बनाके इस तरह से कम्प्लीट करेंगे हुआ हैट यह पूरा हमें यहां तक ऐसे बनाना है यह दिख 유 Darren हमने पूरी सलाई बना ली अब यह हमारी एक क्ली बनके कंप्लीट हो गए हैं आफ में यहां से दूसरी कली स्टार्ट करनी है तो same इसी तरह से यहां पे यह green कलर लगाऊंगी अपना तो जैसे यहां ने यहां ब्लेक से स्टार्ट चिया था चांगे पहला पंदा उतारेंगे धागांगे करेंगे और यह एक 2 यह दो फंदें हां वाईट से बीनेंगा और यहहां पर एक पंदा बढ़ाएंगे यह इससे ग्रीट से एक पंदा यह दिकिए इसतरह से हमने बढ़ा मैं और आप यह दोनों मिद्गे जोड़ettes निर mają से यहां से हमारी दूसरी करें ओ रही है से तरह से जैसे मैंने नीचे बनाया था और यह मृझे भड़ाऊंगी यह मेरा पच्चीस पन्दे की है तो यह जतना है उसे आधा पूरिा पंडे में लाइन हम यह 2 § छोड देंगे तो वह ब्रेटे हमने दौना हें यह चार फंदे कषर जाएंगे यहa हुर्ण विभाइट के जोड़ जाएंगे यह देखे किनारी में यहां पर हम उल्टी सलाई पूरी एकी बनाके कम्प्लेट करेंगे यहां एक एक से बढ़ाएंगे हर सलाई में और यहाँ दो-दो फंदे छोड़ते जाएंगे तो जब यहाँ पर हमारे 6 फंदे बढ़ जाएंगे फिर उसके बाद हम फंदे नहीं बढ़ाएंगे फिर हम ऐसे सिधा-सिधा बिनेंगे और यहाँ दो-दो फंदे छोड़ते हो सारे पंदे चोड़ देंगे बढ़े हुए और वो भी और उसके बाद में यह तीन फंदे रह जाएंगे इन तीन फंदों तक पूरे फंदे यहां से यहां तक छोड़ देंगे उसके बाद फिर हम सीधा सीधा बिनेंगे फिर जो 6 फंदे हमने बढ़ाएंगे वो बिनने के ब बाद में आधर ये पीने के बाद में फिर हम उन फंदों को एक एक करके जहां तक घटाएंगे यहीं से फिर हम is इसा सबौंद करेंगे इसी तरह से हमारी कली बणके तयार होगे मैं आपको अ ब конце पेया अने के दिखाते हूं के मैं इसी तरह से यह बनाया मेरा डूरमेट अच्छा लगी तो अपलाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, सेयर करिए, नमस्कार.